हलो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चनल चैंपियन जाद पर मैं हूँ आपका दोस्त मुहम्मद जाद और दोस्तों आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं बाइनरी फीजन तो बाइनरी फीजन एक असेक्शुल डिप्रोडक्शन है जो की उनी सलूलार और्गिनिजम में होत परफॉर्म करता है अमीवा दूसरा है ट्रान्स्वर्स बाइनरी फीजन जो की परफॉर्म करता है यह उगलीना तो सिंपल बाइनरी फीजन मतलब क्या की एक और्गिनिजम का दो parts में divide होना और किसी भी plane से divide होना plane मतलब कोई भी एक parts से जैसे यहां से divide होना यहां से divide होना तो यह समझ लीजे आपका amoeba है तो इसमें एक pressure सा create हो जाएगा जिसके कारण यह दो parts में divide हो जाएगा और इसका plane of division कोई भी plane होता है इसका कोई fix नहीं होता है कि यहीं से divide होगा यहीं से divide होगा यह कहीं से भी divide हो सकता है amoeba because इसका shape कोई definite नहीं है तो simple binary fusion perform करता है amoeba और इसका plane of division होता है any place now paramecium जो transverse binary fusion perform करता है तो transverse binary fusion जो भी perform करता है इसका जो plane of division होता है वो transverse होता है मतलब की horizontal में होता है जैसा आप लोग देखें इसे तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे pressure create हो गया pressure create होने के बाद यह दो parts में होने लगा और यहाँ पे वो divide हो गया तो horizontal में इसका plane of division होता है और अब बात करते है longitudinal binary fusion की तो longitudinal binary fusion परफॉर्म करता है यूगलीना और इसका plane of division होता है वो vertical होता है मतलब longitudinal होता है तो यूगलीना परफॉर्म करता है longitudinal binary fusion और plane of division होता है वर्टिकल और यह सब यह binary fusion तब परफॉर्म करते हैं जब बहुत सारे foods अवेलेबल रहते हैं और binary fusion डिवाइड होता है हमेशा amitosis से या amitosis से ये कुछ बाते आप लोग याद रखें तो binary fusion के तीन टाइप है simple, transverse और longitudinal, simple का amoeba, transverse का paramecium, longitudinal का यूगलीना और ये वो organism सब परफॉर्म करते हैं जब बहुत ज़्यादा food अवेलेबल रहता है ये डिवाइड होते हैं amitosis से या amitosis से plane of division is different for different binary fusions